आगामी कार्यक्रम प्रायोजित किया है Joyce Meyer Ministries के मित्रों और सहयोगियों ने।
Joyce का लक्ष्य स्पष्ट है। परमेश्वर के वचन को व्यवहारिक तरीके से सीखना ताकि आप ज्ञान प्राप्त कर सकें और उसे अपने जीवन में लागू कर सकें। और अब उसकी धारणा है कि वो आपको और ज़्यादा दे।
हमारा लक्ष्य केवल खुश रहना ही नहीं है। हालाँकि स्वयं ये एक अच्छा लक्ष्य है, पर हमारा लक्ष्य है परमेश्वर की महिमा करना उस हर बात में जो हम कर सकते हैं। और मैं व्यक्तिगत तौर पर यह महसूस करती हूँ कि उदास चेहरों वाले मसीही परमेश्वर के महिमा प्रदान नहीं करते, वो उद्धार के लिए बढ़िया इश्तिहार नहीं है। इसलिए हमें जीवन को कुछ इस तरह जीना है और स्वयं को ऐसे दिखाना है जो लोगों में ये इच्छा जगाए उसे पाने की जो हमारे पास है। और इसलिए मैं सोचती हूँ परमेश्वर का आनंद जो हमारी ताकत है और शांति और सब्र और उस तरह के अलग-अलग किस्से हैं हमारे लिए। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है कि विश्वासी के रूप में हम कैसे जिएं। यदि आप सचमुच चाहते हैं कि आप परमेश्वर द्वारा इस्तेमाल किए जाएं, और इसलिए भजन संहिता पाँच ग्यारह में लिखा है, जो तेरे नाम के प्रेमी हैं तुझ में प्रफुल्लित हों। इसलिए परमेश्वर नहीं चाहते कि हमारे पास थोड़ा सा हो, कभी-कभार वो चाहते हैं कि हम सचमुच प्रसन्न हो और सचमुच एक अच्छे मूड में हो और अपने चेहरे पर ध्यान दें ताकि संसार ये बता सके कि हमारे पास कुछ है जिसकी उन्हें कुछ ज़रूरत है। और ये बात बहुत अहमियत रखती है कि दुनिया हमसे कुछ सीखे। आमीन। बहुत अरसे तक जी लेने के बाद मैं इस नतीजे पर पहुँची हूँ कि हर कोई जो चाहता है उसका सारांश यह है, वे बस खुश रहना चाहते हैं। मेरा मतलब, जब आप बाहर जाते हैं और शॉपिंग करते हैं, आप वो इसलिए करते हैं क्योंकि आप ऐसा करना चाहते हैं जो आपको खुशी पहुंचाए। हम खाना खाते हैं क्योंकि ये हमें खुश करता है। कई बार हम ज़्यादा खा लेते हैं क्योंकि हमें ज़्यादा खुशी मिलती है। हम एक रिश्ते में होना चाहते हैं क्योंकि ये हमें खुशी पहुंचाते हैं। इसलिए खुशी एक ऐसी चीज़ है जिसे हर कोई चाहता है, पर अफसोस बहुत से लोग इसे गलत तरह से पाते हैं। अब मैं आपको नंबर बारह पहले बताऊंगी। मुझे ये कल समझ आया और नंबर बारह है कि खुश रहने का फैसला करना। आप कभी खुश नहीं होंगे यदि आप इसका फैसला करेंगे कि आपको खुश रहना है अपने सारे हालातों के बावजूद, चाहे कुछ भी हो।
आमीन। क्या आप अपने हालातों के बावजूद खुश रहने का फैसला कर सकते हैं? खैर, मैं इसके बारे में कभी सोच नहीं पाया। पता है, खुशी या सच्चा परमेश्वरीय आनंद उस पर आधारित नहीं होना चाहिए जो आसपास हो रहा है। हालाँकि यदि आप वेबस्टर डिक्शनरी की परिभाषा की ओर देखें, कम से कम एक ओरिजिनल डिक्शनरी जो लिखी गई है 1828 में, इसमें लिखा है कि खुशी उसका उत्पादन है जो आपके साथ कुछ अच्छा होता है, और ये उसका भी उत्पादन है जिसकी आप उम्मीद करते हैं जो आपके साथ कुछ अच्छा हो। यही मुझे बहुत पसंद है, यही कि इस समय यदि कुछ मेरे साथ अच्छा नहीं हो रहा, नर्क में कोई ऐसा शैतान नहीं है जो मुझे रोक सके ये उम्मीद के साथ कि मेरे साथ कुछ अच्छा होने वाला है। शत्रु हो सकता है हमारे हालातों को बिगाड़ दे, पर वो हमारे हृदय और आशा को नहीं बिगाड़ सकता। आप आशा से भरे हो सकते हैं और अच्छी चीजें होने की उम्मीद कर सकते हैं यदि आप ऐसा फैसला करते हैं। इसलिए मैं दोबारा ये कहूंगी, शायद आज बहुत बार खुश रहने का फैसला करें और इंतजार ना करें कि आपके हालात इसके लिए आपको निर्देशित करेंगे और तभी आप खुश रह सकेंगे। खुश रहने का फैसला करें। सब कहें कि मैं खुश रहूंगा। मैंने फैसला किया है कि मैं एक भी दिन जाया नहीं करूंगी ना खुश रहकर। मैं खुश हूं। अब नंबर एक बात न नंबर एक बात जिसके बारे में हम कल बात कर चुके हैं कि यदि आप खुश रहना चाहते हैं तो आपको उस पर विश्वास करना होगा जो परमेश्वर का वचन आपके बारे में कहता है, खासकर आपके बारे में ये कि आप कौन हैं। और सारांश यह है कि आप कभी अपने जीवन का आनंद नहीं ले सकते यदि आप स्वयं का आनंद नहीं लेते। इसलिए मैं बताती हूँ, मैं उस जानकारी पर दोबारा वापस नहीं जा सकती, पर आपको ये बताना चाहूंगी, यदि आप स्वयं को पसंद नहीं करते तो बेहतर होगा आप पसंद करने लगें, इस पर पार ना लें और एक और फैसला करें। ये कोई रॉकेट साइंस नहीं, पर ये सचमुच मेरे लिए जीवन बदलने वाला है। जब मुझे महसूस हुआ कि जहां कहीं मैं गई वहां मैं थी। इसलिए आप कभी भी अपने से दूर नहीं जा पाएंगे, एक सेकंड के लिए भी नहीं। इसलिए बेहतर होगा कि आप शांति से पेश आएं अपनी सभी त्रुटियों और अपनी सब अजीब हरकतों के बावजूद। मैं स्वयं को पसंद करती हूँ और परमेश्वर मुझे पसंद करते हैं। अगले साल मैं बिल्कुल वैसी नहीं रहूंगी जैसी मैं हूं, पर इस बीच जब मैं बदलाव की प्रक्रिया में हूं, मैं स्वयं से लड़ाई नहीं करती रहूंगी, मैं खुद को पसंद करती रहूंगी। क्या हर कोई कह सकता है मैं खुद को पसंद करूंगी? वो बातें जिनकी हमने कल बातें की थी, नंबर दो, वो थी कि एक दिन करके जीना और उसका आनंद लेना, ये काफी समझ में आता है। तीसरी चीज जिसकी हमने बात की थी कि शांति में बने रहना। अब नंबर चार, वो बड़ी बात जिसकी आज हम बात करना चाहते हैं, यदि आप खुश रहना चाहते हैं तो आपको ये सीखना होगा।
परमेश्वर की अर्थव्यवस्था में जिससे आप चिपके रहने की कोशिश करते हैं और उसे रखना चाहते हैं, वही है जिसे अंत में आप खो देते हैं और जो आप दे देने की इच्छा रखते हैं वो आपको वापस मिलती है ब्याज के साथ कई गुना होकर। आप जो भी परमेश्वर को देते हैं, आप समझ रहे हैं मैं आपसे कह रही हूं, आपको उससे बेहतर मिलता है। इसलिए यदि आप स्वयं को दे देते हैं, आप कहते हैं प्रभु मैं यहाँ हूं, आप मुझे ले लो, आप मेरे साथ वो करें जो आप करना चाहते हैं, अपने राज्य में मुझे इस्तेमाल करें, लोगों की मदद करने के लिए इस्तेमाल करें। और बस ये प्रार्थना अपने जीवन में एक ही बार ना करें, ये प्रार्थना हर रोज करें। हर दिन मैं परमेश्वर से ये मानती हूँ कि मुझे दिखाएं प्रभु मैं किसके लिए कुछ कर सकती हूँ, मुझे दिखाएं कि मैं क्या दे सकती हूँ, मुझे दिखाएं कि मैं किसे उत्साहित करूं। आप देखिए मैं बहुत अरसा हो चुका है इस तरह से जी रही हूँ, मैं अपनी खुशियां खुद चुनती हूँ। और मैं आपको ये बता सकती हूँ कि आपको कभी खुश नहीं रहने का मौका मिलेगा अगर आप खुद फैसला नहीं करेंगे कि आपको खुश रहना है। आमीन। और ये एक ट्वीट है, क्या ये सही शब्द है? क्या हम इस तरह की बातें ट्वीट करते हैं? हाँ, यही है। मैं इन सबको उलझा देती हूँ। आप एक ही साथ खुश और स्वार्थी नहीं हो सकते और आपका जीवन आपका है, इससे आप जो चाहे कर सकते हैं। आप अपना पूरा जीवन बिता सकते हैं स्वयं अपने को अपनी सृष्टि का केंद्र बनाकर और ये विश्वास करते हुए कि आप हर एक की सृष्टि का केंद्र बन रहे हैं, पर बस आप दुखी होंगे। इसलिए आप ये फैसला कर सकते हैं, मैं अपना जीवन दे दूंगा, मैं बस इस परमेश्वर को दे दूंगा और उनसे कहूंगा कि वो जो चाहे इससे करें। मत्ती सोलह चौबीस। तब यीशु ने अपने चेलों से कहा, यदि कोई मेरे पीछे आना चाहे तो अपने आप का इनकार करे, स्वयं की उपेक्षा करें, स्वयं को नजरअंदाज करें और स्वयं को भूल जाएं और अपने हितों को भूल जाएं। अब आप जानते हैं, खुद को भूल जाने का मतलब यह नहीं कि आप स्वयं की देखभाल नहीं करने वाले हैं, पर इसका यही मतलब है कि आप अपने मन पर स्वयं ही छाए नहीं रहेंगे, बिल्कुल भी नहीं। आमीन। सुबह उठे और पहली बात यह करें कि सोचने लगे कि आज कैसे किसी अन्य के लिए आशीष बन सकते हैं या परमेश्वर के बारे में सोचें, पर अपने खुद के बारे में सोचने के बजाय कुछ और करें। अपना क्रूस उठाएं और मेरे पीछे हो लें। बहुत सी बातचीत हुई है क्रूस उठाने के बारे में। खैर, पता है ये समस्या है जिसकी आ, क्रूस मुझको उठानी है, ये बीमारी मेरा क्रूस है जिसे मुझे उठाना है। पता है ये त्रासदी है, मुझे क्रूस उठाना है। नहीं, ये बाइबल आधारित नहीं है। क्रूस जिसे आप उठाते हैं कि आप स्वयं को भूल जाएं, खुद को नजरअंदाज करें और अपने सारे हितों को भी, और कहें ये मैं हूं प्रभु, मैंने स्वयं से स्वयं को खाली कर लिया है, मुझे आप अपने से भर दें और वो करें जो भी आप मुझसे करना चाहते हैं और मेरे जरिए करना चाहते हैं आज। चलिए भी आप इस विषय पर चिल्लाएं।
आमीन। अब बेहतर होगा कि मैं आपको बता दूँ, अगर आप उस तरह से जीने के आदी नहीं हैं तो आपको कल्चर शॉक लगेगा। शुरुआत में ये बहुत कठिन होगा क्योंकि हम बहुत आदी हैं अपने जीवन के सिंहासन के और उस हर बात के जो हम सोचते हैं सबसे पहले हमारे अपने बारे में ही होती हैं, और ये शुरुआत में बहुत कठिन होता है क्योंकि वहाँ मृत्यु है, मृत्यु जो होती है। पर आज मैं आपको ये साबित कर दूंगी <laughs> कि सचमुच जीने के उपलक्ष्य में आपको पहले मरना होगा। और मैं धरती छोड़कर स्वर्ग में जाने की बात नहीं कर रही, वो अंतिम मृत्यु है जीने के बाद। पर असल में आप एक सच्चा जीवन चाहते हैं, सच्ची गुणवत्ता वाला जीवन, जो आपको ऐसा महसूस होता है कि आपके जीवन का सच्चा मूल्य है और किसी बात के लिए इसके मायने हैं। फिर आपको राजी होना होगा स्वयं के लिए मर जाने के लिए, अपनी मर्जी ना चलाएं और इसके बारे में खुश रहना सीखें। हाँ खैर, आप इतने खुश नहीं कि जितने मुझे उम्मीद है आपसे। आप में से कुछ सोच रहे हैं, खैर पहले मैं अपनी मर्जी पूरी करूंगा। खैर हाँ, आप कर सकते हैं। वचन 25, जो भी कोई आप दोबारा 24 पर जाना चाहें, क्योंकि मैं इस बात को सुनिश्चित करना चाहूंगी कि आप इस बात को समझ लें। तब यीशु ने अपने चेलों से कहा, यदि कोई मेरा चेला बनना चाहे, अपने आप का इनकार करे, स्वयं की उपेक्षा करे, स्वयं को नजरअंदाज करे और स्वयं को भूल जाए और अपने हितों को भूल जाए और अपना क्रूस उठाए और मेरे पीछे हो ले, मेरे साथ मजबूती से बना रहे, मेरा उदाहरण बने और पूरी तरह मुझ में बना रहे, और यदि आवश्यकता हो मृत्यु में भी। क्योंकि जो कोई अपना प्राण बचाना चाहे, यहाँ अपना आराम और सुरक्षा, वो उसे खोएगा। अनंत जीवन, जो कोई मेरे लिए प्राण खोएगा, यहाँ अपना आराम और सुरक्षा, वो उसे पाएगा। हम ये इसलिए नहीं करते कि अच्छा लगता है, हम सचमुच अन्य लोगों के लिए इसे कर भी नहीं रहे, हम इसे उनकी खातिर कर भी नहीं रहे। और मैं फिर से स्पष्ट करना चाहूंगी कि स्वयं को भूल जाना और स्वयं को नजरअंदाज करना और अपने सब हितों की ओर ना देखना, इसका मतलब ये नहीं कि आपको वो कभी करने का मौका नहीं मिलेगा। इसका मतलब ये नहीं कि आप स्वयं के लिए कभी अच्छा नहीं कर पाएंगे। इसे इस संदर्भ से बाहर निकालें। इसका सरल मतलब ये है कि आप फिर स्वयं के लिए ही जीने वाले नहीं और किसी के लिए भी नहीं। मैं लोगों को उत्साहित करती हूँ कि लोग अपनी देखभाल करें। मैं लोगों को उत्साहित करती हूँ कि वो संतुलित रहें और स्वयं के लिए चीजें करें जिन्हें करने में आपको आनंद आता है। पर यह बिल्कुल अलग ही बात है बजाय सब कुछ आपके ही बारे में होने के। आमीन। यदि मनुष्य सारे जगत को प्राप्त करे और अपने प्राण की हानि उठाए तो उसे क्या लाभ? उसके आशीषित जिंदगी परमेश्वर के राज्य में, या मनुष्य अपने प्राण के बदले क्या देगा उसकी आशीषित जिंदगी परमेश्वर के राज्य में? इसलिए मेरा विश्वास है कि हमें सीखना, जीना और देना, जीना और देना।
मैं हर दिन उठती हूँ। हर बात उस बारे में नहीं है कि मेरे पास क्या आ रहा है, हर बात इस विषय में है कि परमेश्वर मेरे जरिए क्या काम कर रहे हैं। मेरे पास कोई देने को चीज नहीं है यदि मैं पहले पूरे परमेश्वर को ग्रहण न कर लूं जिसे मैं दूसरों को देना चाहती हूं। आमीन। मेरा विश्वास करें, आप वो नहीं चाहेंगे जो मेरे पास आपको देने के लिए नहीं, पर मैंने अपना सर्वोत्तम किया है। इस सप्ताहांत परमेश्वर मेरे जरिए बह सकें ताकि आप अपने जीवन में उन्हें और ज्यादा पा सकें। और यही परमेश्वर चाहते हैं कि हम हर उस व्यक्ति के लिए करें जिससे हम मिलते हैं। अब यूहन्ना बारह चौबीस एक बहुत ही कमाल का शास्त्र वचन है और मैं इस संदेश का कुछ भाग इसके गिर्द ही बनूंगी, इसलिए इसे ध्यान से देखें। यूहन्ना बारह चौबीस, मैं आपको सुनिश्चित करना चाहती हूँ, पूरे मनोयोग से मैं आपको बताती हूँ, पूरे मनोयोग से मैं आपको बताती हूँ। ठीक है, कभी-कभी चर्च में मनोयोग से रहना ठीक रहता है। मैं तुमसे सच सच कहता हूं कि जब तक गेहूं का दाना भूमि में पड़कर मर नहीं जाता, बस एक अन्न का दाना, ये कभी ज्यादा नहीं होता पर जीवित रहता है। वो अकेला रहता है, परंतु जब मर जाता है वो बहुत फल लाता है और एक अच्छी फसल पैदा करता है। खैर, मैं आपको प्रोत्साहित करना चाहूंगी कि आप बाद में ये शास्त्र वचन पढ़ें बार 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 बार, पर मैं एक अच्छा उदाहरण यहाँ देना चाहूंगी। ये बीज है जॉर्जिया पीच का। मेरे पति ने बहुत प्यार से आज की सुबह वो पीच खाया, बीज को धोया और एक हेयर ड्रायर से उसे सुखाया। वे इतने अच्छे हैं, वो सचमुच बहुत अच्छे हैं। और जब तक ये जमीन में दफन नहीं हो जाता, वो हमेशा यहीं रहेगा, इतना आकर्षक नहीं। और जब तक कि आप दफन होने को राजी नहीं होते, कहा जाए तो आप उससे अलग कुछ नहीं होंगे जो आप इस समय है, बस ये ही और कुछ नहीं। पर यदि आप बीज पर थोड़ा अध्ययन करें, क्या होता है जब आप इस बीज को जमीन में डालते हैं, सबसे पहले यह अंधकार में छुप जाता है। पता है, हम अपने जीवन में अंधकार का समय पसंद नहीं करते, पर उनमें आदत होती है हमारे बाहर के खोल को तोड़ देने की और हमें खोल देने की उन बढ़िया चीजों के लिए जो परमेश्वर ने हमारे अंदर पहले से ही डाल रखी हैं। देखिए, जब आप नए सिरे से जन्म लेते हैं, हर चीज जो परमेश्वर जो आप में डालते हैं, उस हर बात का बीज जो परमेश्वर आप में डालते हैं, और अगर आप मुझे इस तरह से इसे डालने दें, आप गर्भवती हो जाते हैं परमेश्वरीयता से पूरी तरह से।
आमीन। गर्भवती हो जाते हैं मसीह की समानता और परमेश्वरीयता से। जब एक मनुष्य और स्त्री जिनका विवाह हो गया हो, इकट्ठे जुड़ते हैं प्रेम और पवित्रता में, और उसका बीज उसके गर्भ में बोया जाता है, वो गर्भवती हो जाती है, चले भी, और जैसे जैसे वो बीज पोषण पाता है और उसकी देखभाल होती है तो अंत में वो जन्म देती है। और मैं आपको याद दिलाना चाहूंगी कि जन्म देना भी पीड़ा के साथ होता है, बहुत ज्यादा पीड़ा। आमीन। बस कह रही हूं, ओके? और यदि बीज में भावनाएं हो, हम एक क्षण के लिए दिखावा करेंगे कि इसमें भावनाएं हैं। ये शायद बीज बने रहने का आनंद ले रहा है और एकदम अचानक कोई, हम कहेंगे परमेश्वर आते हैं और उसे मिट्टी में डाल देते हैं, जमीन में, अंधकार में, वहां सांस रुकने लगती है, वहां गर्मी होती है, जमीन से दबाव पड़ता है और जमीन से गर्माहट उठती है और दबे रहने का दबाव अंत में इसी बाहरी खोल को तोड़ देता है। चलिए भी, ये खोल ऊपर से पूरी तरह टूटेगा। आपको मेरे साथ आत्मिकता में जाना होगा। आमीन। तो यहां मैं हूं एक सुसी मसीही, मेरे अंदर एक बहुत महान चीजें हैं, पर जब परमेश्वर को मुझ में ये काम करने को नहीं मिलता है तो बस मुझ में ही दबा रह जाता है और कोई भी मेरे जरिए मसीह को नहीं देख पाएगा, क्योंकि मैं चर्च जाती हूँ और फिर घर चली जाती हूँ, मैं चर्च जाती हूँ और फिर घर चली जाती हूँ, चर्च जाती हूँ और घर चली जाती हूँ, और कोई जीवन में बदलाव नहीं। क्योंकि जब तक ये जमीन में रहता है, होता यह है कि ये टूट जाता है और ये सब जड़ रहित चीज नीचे जाती है और जमीन में जड़ पकड़ती है। देखिए, कई बार हम ये समझ नहीं पाते कि क्यों बहुत सी बढ़िया बातें हमारे साथ नहीं हो रही यदि हम परमेश्वर की संतान हैं। खैर, आपको थोड़ा समय लगेगा बस जमीन में जड़ पकड़ने को। आमीन। जड़ पकड़ने को परमेश्वर के प्रेम की, जमीन में जड़ पकड़ने को मसीह में, जमीन में जड़ पकड़ने को परमेश्वर के वचन में, और फिर अंत में इस बीज को पानी दिया जाएगा। मेरे ख्याल से ये इतना अच्छा होता है कि परमेश्वर बात करते हैं वचन द्वारा सींचे जाने की। समझ रहे हैं ना आप? सींचे जाने की। आमीन। जब बीज सींचा जाता है, उसे पोषण दिया जाता है और उसकी देखभाल होती है, फिर कुछ समय के बाद <laughs> किसी को सही समय पता नहीं होता, पर कुछ समय के बाद बुप, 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 बुप।
और कुछ समय के बाद ये चीज जो अनाकर्षक थी, सख्त थी, बेकार का बीज बन जाता है एक शानदार पीच का घना पेड़। और अब इसका फल तोड़ा जाता है और दुनिया भर में बेचा जा सकता है। चलिए भी आज कोई मुझे सुन रहा है क्या? और पूरी दुनिया भर में भेजा जाता है लोगों के पोषण और आनंद के लिए। चलिए भी परमेश्वर की बढ़िया स्तुति करें, बढ़िया स्तुति करते हैं परमेश्वर की। एक क्षण लेके हमारे टीवी के दर्शकों से बात करते हैं। पता है ये लोग जो यहाँ हैं वो समझ चुके हैं, पता है उनमें प्रतिबद्धता का एक स्तर है, वरना ये यहाँ आज सुबह नहीं होते। और मुझे पता नहीं आप परमेश्वर की बातों के बारे में कितना जानते हैं या परमेश्वर के वचन के बारे में और पूरी तरह कितना समझ पाते हैं जो इस समय मैं कह रही हूँ। पर मैं फिर से स्पष्ट करना चाहूंगी, ये जीवन पूरी तरह से आपके बारे में है और आप इसी के बारे में सोचते हैं या इसकी परवाह करते हैं और आपको वो मिल रहा है जो आप चाहते हैं और हर एक से आप सेवा करवा रहे हैं वो पाने के लिए जो आप चाहते हैं, तो आप कभी भी खुश नहीं होंगे। आप वो भी प्राप्त कर सकते हैं जो आप सोचते हैं कि आप चाहते हैं और फिर आपको पता लगेगा कि उसने भी आपको खुश नहीं किया, क्योंकि खुश रहना असंभव है यदि आप खुद को दे देने को राजी नहीं होते हैं तो। आमीन। और मैं सचमुच ये नहीं जानती कि कितने मसीह नियमित रूप से इस तरह की प्रार्थना करते हैं, पर मैं आपको बता दूं कि हम बस सचमुच दे नहीं रहे हैं। यदि हम हर सुबह यही करते हैं कि परमेश्वर को वो बारह बातें पेश करे जो उन्हें तुरंत करनी होगी ताकि हम बस उद्धार में रहे। खैर प्रभु, यदि आप ऐसा नहीं करते तो मैं बस खुश नहीं रह सकती, और यदि आप ये नहीं करेंगे मुझे खुशी नहीं मिलेगी, और यदि मुझे ये एक दिन बर्दाश्त करना पड़ा, परमेश्वर मुझसे नहीं लगता कि मैं ये कर पाऊंगा। हाँ, हम सबके पास चीजें हैं जो हम चाहते हैं। हम में से हर एक के पास कुछ चीजें हैं जो हम चाहते हैं। मेरे पास कुछ चीजें थी जो मैं चाहती थी, पर आप जानते हैं मैंने क्या सीखा? यदि आप राज्य की खोज करें, परमेश्वर ये चीजें जोड़ देंगे। आमीन। और भजन संहिता सैंतीस वचन, यहोवा को अपने सुख का मूल जान और वो तेरे मनोरथ को पूरा करेगा। ठीक है, अब चले कुरिन्थियों पर, दो कुरिन्थियों अध्याय आठ वचन पांच। और अब भाई मुझे ये पसंद है, मुझे बहुत पसंद है।
देखिए, आप में से कुछ, आप में से कुछ पहले ही ये जान चुके हैं, ज्यादा कुछ आजाद महसूस करने लगे हैं। सिर्फ इसी विचार से मैं एक तरह से इसे अपनी आत्मा से महसूस करती हूँ। ये कुछ इस तरह है, वाह। आप में से कुछ सेल्फ केयर से रिटायर क्यों नहीं हो जाते? चलिए एक बड़ी रिटायरमेंट पार्टी करते हैं। जब कोई कहता है तुम इतने खुश हो, आप कहें कि मैं अब अपनी चिंता नहीं करता, मैंने स्वयं को दे दिया है और परमेश्वर जो कुछ भी मेरे साथ करे वो उन पर निर्भर है। यदि वे मुझे वो देते हैं जो मैं चाहता हूं तो अच्छा है, यदि वो नहीं देते तो और भी अच्छा है। दो कुरिन्थियों अध्याय आठ वचन पांच। अब यहाँ वो एक आर्थिक चढ़ावे की बात कर रहे हैं, पर मुझे वो बहुत पसंद है जो यहाँ लिखा है। क्या उनका ये उपहार बस एक कंट्रीब्यूशन था और जैसी हमने आशा की थी वैसी ही नहीं, वरन उन्होंने प्रभु को फिर परमेश्वर की इच्छा से हमको भी अपने आप को दे दिया, अपने एजेंट के रूप में पूरी तरह अपने व्यक्तिगत हितों और नजरअंदाज करते हुए उन्होंने उतना दिया जितना उनके लिए देना संभव था, स्वयं को हमारे लिए दे दिया कि परमेश्वर की इच्छा से हम निर्देशित हो सकें। उन्होंने स्वयं को प्रभु को दे दिया। पौलुस ने कहा, ना केवल उन्होंने चढ़ावा दिया, ना केवल उन्होंने टोकरी में कुछ पैसा डाला, पर उन्होंने खुद को पूरी तरह समर्पित कर दिया। और इसलिए अब के बाद आप चर्च में अपना चंदा दें इससे पहले कि आप डालें। आप क्यों नहीं परमेश्वर से ये कहते कि मैं आपको ये एक छोटा सा टोकन दे रहा हूं, उसका बहुत थोड़ा सा हिस्सा जो आपने मुझे दिया है प्रभु, इससे पहले कि मैं इसे यहाँ अंदर डालूं, मैं दोबारा ये स्पष्ट करना चाहती हूं कि मैं इसे स्वयं को दे रहा हूं। चलिए भी मुझे ये पसंद है। आमीन। शायद तीन कुंजियां जो खुशी की हैं वो हैं आभार, आशा और ये सीखना कि हर स्थिति में सकारात्मक रहना है। पता है, ये बातें एक सुखी जीवन उत्पन्न करने में बहुत योगदान दे सकती हैं। व्यक्तिगत तौर पर ये मेरे लिए प्रकाश थी और इसने सचमुच मेरे रवैये को बदलने में काफ़ी मदद की। मैं जानती हूँ आप सचमुच खुश होना चाहते हैं। कौन खुश होना नहीं चाहता? हम सब कुछ चाहते हैं और वचन ऐसा करने में आपकी मदद करता है, यह आपके स्थिर रहने में मदद करता है। तो निवेश कीजिए परमेश्वर के वचन में और इसे अपने जीवन को समृद्ध बनाने में और आपको और ज्यादा खुशमसीह बनाने में उससे जो आप हैं। परमेश्वर आपको आशीष दे।
Joyce Meyer Ministries में आप हमारे लिए बहुत ही कीमती हैं, जितना कि आप जानते हैं। हम आपकी सराहना करते हैं और इस सेविकाई को दुनिया भर में संभव बनाने के लिए हम अपने दोस्तों और सहभागियों को धन्यवाद देते हैं। हम साथ मिलकर भूखों को खाना खिलाते हैं, गरीबों को कपड़े देते हैं और कई देशों में सुसमाचार बांटते हैं। अपना प्रार्थना निवेदन भेजने के लिए कृपया आज ही संपर्क कीजिए। हमारे स्रोतों के बारे में और भी जानिए। Joyce की सभाओं की सूची देखिए। हमारे साथ सहभागी बनने के लिए, क्योंकि हम दुनिया भर में मसीह के प्रेम को बांटते हैं।
इसका खर्च उठाया है Joyce Meyer Ministries के मित्रों और सहयोगियों ने।